है है डोस्तो कैसे हैं आप सब दोस्तो मि यह सिटत्यागी आप सबीका बहुत-बहुत शोगत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्यान इंदिमें पर दोस्तो अगर आपने भी तक हमारे से YouTube चैनल को सुस्क्राइब नहीं किया है तो आप हमारे से YouTube चैनल को सुस्क्राइब कर ले और उसके पास वाले बैल ऐकन को भी सरूर दबाएं बैल आइकन दबाने से आपको फायदा यह होगा कि जब भी हम कोई नया वीडियो अप्लोड करेंगे तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं वैसे तो यह है एक आईरुवेदिक दवा है जो मुख्य रूप से लिवर रोपके इलाज के लिए उप्योग किया जाता है इसके अलावा हिमाल्या लीव 52 सिरफ का उप्योग कुछ दूसरी समस्याओं के लिए भी किया जा सकता है इनके बारे में हम आपको बताएंगे हिम 52 सिरफ के लाब नमबर एक लिवर सिरोसिस तो पहले जान लेते हैं कि लिवर सिरोसिस होता क्या है लिवर सिरोसिस एक एसी इस्तिती है जिसमें लिवर में धीरे-धीरे खराबी आने लगती है और दीर कालिक शती के कारण लिवर सामानी रूप से कोई कारिये नहीं कर पाता लीवर शरीर में कई मैहतवपून कारी करता है जिसमें से आनिकारक पदार्थों को दूर कड़ना रख्त की सफाई कड़ना और मैहतवपून कोशक तत्वों का निर्वान कड़ना आदी सामिले नमबर दोट पीलिया दोब्राइब के इसार रोग जसमें टोटल सीर्म बीली रोबिन का इस्तर तीन मिलिग्राम पर。 डेसी लीटर से उपर बढ़ जाता है इसके मुख्य लक्षणों में आखों के सफया दिस्सा म्यूकस मेंब्रेन और तवचा का रंग पीला पढ़ जाता है नमबर 3, Hepatitis दोस्तो, लीवर में सूजन, जलन और लालिवा पैदा करने वाली स्थिती को Hepatitis का जाता है Hepatitis आम तोर पर लीवर में संकर्मन के परिनाम सवरूप या फिर अत्यदिक मातरा में सराप पीरने के कारण होता है इसके कई परकार हैं, जिसमें Hepatitis A, Hepatitis B, Hepatitis C, Hepatitis D और Hepatitis E सामिले Hepatitis A, B और C इसमें सबसे आम परकार के होता है नमबर 4, लीवर रोब दोस्तो, लीवर एक अंगे जिसका आकार छोटी फुटबाल जितना होता है और यह आपके पेट के दाइने और रिब पिंजरे से नीचे होता है बोजन को पचाने और सरीर के विशाक पदार्तों को मुख करने के लिए लीवर आवश्यक है लीवर की विमारी अनुवांसिक हो सकती है या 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 बिन कार कोक के कारण भी हो सकती है जैसे वाइरस का संकर्मन या अत्यदिक स्राप पीना लीवर की शती के कारण मोटापा भी हो सकता है समय के साथ लीवर की शती के कारण इस पर घाव आ सकते हैं जिसे चिकित सके बासा में सिरोसिस कहते हैं ये एक जानलेवा समस्या है नमबर पांच अनुरेक्सिया दोस्तों अनुरेक्सिया एक खाने का विकार है जिसमें असमानिय रूप से शरीर का कम वजन वजन बढ़ने का अत्यदिक डर और से वजन के पड़ती गलत अवदार ना होती है एनरेक्सिया से गरश्त लोग अपने वज़न और आकार को नियंदृत करने के लिए ऐसे परियास करते हैं जो उनके वज़न की गती वीदियों के साथ काफी हक्षेप करते हैं इसको एनरेक्सिया खा जाता है नमबर 6, बदजमी, बदजमी के बारे में से तो आप जानते ही हैं, लेकिन फिर भी आपको बता देते हैं, जो लोग नहीं जानते हैं, बदजमी को अपच के रूप में भी जाना जाता है, या पेट के उपरी इससे में होने वाला दर्द या बेचानी है, अपच अन्य पेट का बरा हुआ या फूला हुआ मैसुस होना, सीने में जलन, जलन का एसास, एसिड के पेट से होकर, बोजन नली में आने के कारण, मतली, डकार, उपरी पेट में दर्द या बेचानी पेट फूलना, ये लक्षन अक्षर देखने को मिलते हैं, दोस्तों जान लेते हैं क कि ली 52 के क्या साइड इफैक्ट से हैं, दोस्तों चिक्त समय इमाले ली 52 सिरफ के दुस्त परवाव के बारे में अभी तक कोई जानकारी नहीं मिली है, हलाकि इमाले ली 52 सिरफ का इस्तेमाल करने से पहले हमेशा अपने डोक्टर से सलाम अर्शवरा कर लेना चाहिए, दोस और इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल सुस्क्राइब करें, मिलते हैं आप से करें आप आप